हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे आइसोमॉर्फिज्म की। ये है हमारी ग्रुप आइसोमॉर्फिज्म की definition. An isomorphism phi from a group G to group G dash is a one to one and onto mapping that preserve the group operation. कि हमारे पास कोई फाई हमने डिफाइन किया जी टू जी डैश के ऊपर, कि हमारे पास यहाँ से वन टू वन बने और ऑन टू, और देन ये प्रिजर्व करे ऑपरेशन, ऑपरेशन प्रिजर्विंग भी हो। क्या मतलब है ऑपरेशन प्रिजर्विंग है कि फाई ऑफ ए बी करें हम और इसके इक्वल ये आ जाए phi of A into phi of B, और ये जो हमारे ए बी हैं वो हमने जी ग्रुप में से लिए हैं। अगर हमारे पास ये तीनों सेटिस्फाई हो जाते हैं one two one, on to और ऑपरेशन प्रिजर्विंग, तो हम कह सकते हैं कि हमारी जो फाई है वो एग्जिस्ट करने लगी। और अगर फाई एग्जिस्ट करे तो जी को हम क्या कहेंगे कि वो जी डैश के ऊपर आइसोमॉर्फिक है। इसको हम डिनोट ऐसे करते हैं। अब इसकी एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिए, जी को मैंने माना है group of real numbers under addition और जी डैश को माना है group of positive real numbers under multiplication. तो इन दोनों को हमने प्रूव करना है कि ये जी जो है वो जी डैश के ऊपर आइसोमॉर्फिक है। तो इसके लिए हमें तीन प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई करना पड़ेगा। तो फर्स्ट हमारे पास आती है फाई इज़ वन वन। तो हम फाई को सबसे पहले डिफाइन करते हैं। मैंने फाई डिफाइन करी जी से जी डैश तक। मैंने यहाँ पे फाई ऑफ एक्स को डिफाइन किया है। फाई ऑफ एक्स लिया हमने two raise to power x का। तो फर्स्ट हम प्रूव करते हैं फाई इज़ वन वन। इसके लिए मैं क्या करती हूँ कि दो एलिमेंट्स ले लेते हैं एक्स और वाई जो जी के हैं। तो इस पे मैं लगाऊंगी phi function, phi of x is equals to phi of y. अब हमारा फाई ऑफ एक्स किसके इक्वल है, two raise to power x, x के, two raise to power x के। और यहीं पे अगर हम वाई ले तो क्या हो जाएगा, two raise to power y. दोनों साइड हम लॉग ले लेंगे, log two raise to power x log two raise to power y. अब ये जो पावर्स हैं वो आगे आ जाएंगी, x log two y log two. तो बाय कैंसलेशन लॉ अगर देखें तो ये जो हैं दोनों वो कैंसिल हो जाएंगे और हमारे पास क्या आ जाएगा, x is equal to y. ये हो गया हमारा phi is one one. Next है हमारा phi is onto. Onto दिखाने के लिए हम वाई ले लेते हैं कोई एलिमेंट जो है जी डैश का, और यहीं पे एग्जिस्ट कर रहा है एक्स कोई और एलिमेंट है जो जी में है। दोनों ग्रुप्स में से एक एक हमने एलिमेंट लिया। अगर हम एक्स के ऊपर फाई को डिफाइन करें तो वो किसके इक्वल आ जाए, वाई के। अगर ये वाई के इक्वल आ जाता है तो हमारा जो फाई है वो ऑन टू बन जाएगा। थर्ड हमारी है ऑपरेशन प्रिजर्विंग। इसमें हमें क्या शो करना है कि phi of A plus B अगर हम लें तो वो इक्वल आए phi of A into phi of B के।
यहाँ पे जी मैंने अंडर एडिशन में लिया था और जो जी डैश है वो अंडर मल्टीप्लिकेशन में लिया था। तो हमने इन दोनों को प्रूव करना है इक्वल। तो हम क्या करते हैं, दो कोई एलिमेंट्स ले लेते हैं एक्स और वाई जो जी के हैं। अगर हम फाइव के एक्स प्लस वाई के ऊपर ऑपरेट करें, इस पर डिफाइन करें तो किस क्या आ जाएगा, फाइव ऑफ, ये हमने किसके को लिया था, फाइव ऑफ एक्स लिया था हमने टू रेस्ट पावर एक्स में। अगर हम एक्स प्लस वाई लें तो two raised power x plus y आ जाएगा। अब हम इसको two raised power x into two raised power y लिख सकते हैं। अब हमारे पास क्या आ गया, ये हमारा फाइव ऑफ एक्स के इक्वल हो गया और ये जो है हमारा फाइव वाई के इक्वल हो गया। तो ये दोनों जो हैं वो हमारे इक्वल आ गए, तो ये हमारा ऑपरेशन प्रिजर्विंग भी हो गया। अब हमारे पास यहाँ तीनों प्रॉपर्टीज़ सेटिस्फाई हो चुकी हैं, तो इससे हमें क्या प्रूफ होता है कि जी जो हमने ग्रुप लिया था वो जी डैश के ऊपर आइसोमॉर्फिक है। ये हमारा आज का टॉपिक था। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा।